Hello everyone, this is Aakanchha Rai and I welcome you all to my channel. So in this video हम कंटिन्यू कर रहे हैं हीट चैप्टर का एक्सरसाइज क्वेश्चन एंड आंसर, जिसमें हम स्टार्ट कर रहे हैं विद the section A. इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन पार्ट सारा कंप्लीट हो चुका है, एज वेल एज हमने डेफिनेशन पार्ट भी इस चैप्टर का कंप्लीट कर लिया है। तो स्टार्ट करते हैं with the first section which is fill in the blank. सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है heat is a form of dash. See, जब चैप्टर स्टार्ट किया था मैंने आपको एक्सप्लेन करना, तभी मैंने आपको बताया था कि हीट जो है एक एनर्जी का फॉर्म है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये याद रखना। जैसे हम लाइट की बात करें, हम साउंड की बात करें, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, आप पढ़ोगे भी तो ये भी क्या होते हैं, एनर्जी के फॉर्म होते हैं। सिमिलरली हीट भी एक एनर्जी का फॉर्म है, ठीक। तो ये बिल्कुल से आप याद रखना। Second question is the range of clinical thermometer is from dash to dash. Clinical thermometer की अगर हम बात करें तो आपको पता है कि ये बॉडी के टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए यूज़ किया जाता है। If a person is feeling unwell, अगर उसे अपनी तबीयत ठीक नहीं लग रही है तो क्या करते हैं हम, हम थर्मामीटर के थ्रू उसका टेम्परेचर मेज़र करते हैं। अगर टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से ज़्यादा होता है तो हम बोलते हैं कि that person is suffering from fever. तो अगर हम क्लिनिकल थर्मामीटर के रेंज की बात करें तो it varies from that, एक फिक्स्ड रेंज होता है, चेंज नहीं होता है। रेंज है it is from 35 degree Celsius to 42 degree Celsius. Important here, here is to focus on the unit which is degree Celsius. Clear है? नॉर्मल ह्यूमन बॉडी की बात करें तो जो टेम्परेचर होता है it is about 37 degree Celsius. Clear है? तो इस रेंज में 35 टू 42 डिग्री सेल्सियस की जो रेंज हमें दिख रही है, इसमें हम आसानी से समझ सकते हैं कि टेम्परेचर जो है वो पर्सन का बढ़ रहा है या फिर नॉर्मल है। इससे ज़्यादा हमें टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं है कि 30 टू 60 होता या 30 टू 80 होता, नहीं। एक ह्यूमन टेम्परेचर इसी टेम्परेचर रेंज के विद इन लाई करता है, इसके बियॉन्ड या इससे पहले नहीं जाता है। ठीक। Next question is water is a dash conductor of heat. यहाँ पर you can see the answer is poor. हमने जब चैप्टर पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि हीट जो है, कुछ जो सबस्टांस है वो हीट के गुड कंडक्टर होते हैं, कुछ सबस्टांस हीट के पुअर कंडक्टर होते हैं, या फिर जिन्हें हम बैड कंडक्टर बोले, या फिर आप इंसुलेटर भी बोल लो। मेनली हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कंडक्टर एंड इंसुलेटर्स। तो जो सबस्टांस हीट को अलाउ करते हैं, yes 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 you can pass through me. जैसे अगर हम आयरन रॉड की बात करें, आयरन रॉड को आप पकड़ के हीट फ्लेम के ऊपर खड़े हो जाओ, मतलब हीट फ्लेम में आपने आयरन रॉड पकड़ा और खड़े हो गए, ठीक।
तो आपको तुरंत उसका जो हीट है ना वो फील होगा। जैसे वो ट्रांसफर होगा, like you can see in this image, जैसे वो ट्रांसफर होगा you can feel the warmth in your hand. आप बहुत देर तक पकड़े रहोगे आपका हाथ भी बर्न कर सकता है उस कारण से, ठीक है, तो अवॉइड ही करना। बट ये होते हैं good conductor. Good conductor as in heat को अलाउ कर रहे हैं कि आओ pass through me. Poor conductor की अगर हम बात करें, जिसको हम इंसुलेटर भी बोलते हैं, तो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट जो है वो हीट को अलाउ नहीं करते। जैसे लकड़ी का एग्जाम्पल आप ले लो, वुड का, आराम से आप कोयला वगैरह अगर गर्म है, कोई चीज़ गर्म है, तो आप लकड़ी की हेल्प से उसको कर सकते हो मैनेज, टच कर सकते हो। नहीं गर्म, आप, आपको गर्मी नहीं फील होती, आपको वो जो बहुत ज़्यादा जल रहा है वो फील नहीं होता आपको हाथ में लकड़ी यूज़ करने पे। तो इन्हें हम कहते हैं पुअर कंडक्टर। और इसी में एक एग्जाम्पल है वाटर, जो हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो वाटर भी जो है वो बैड कंडक्टर होता है, दैट इज पुअर कंडक्टर होता है हीट का। Okay, next question, land and sea breezes help to maintain the temperature of air. कैसे हम चैप्टर में समझ चुके हैं कि कैसे जब भी, अ, गर्मी ज़्यादा होती है, लैंड जो वो हीट होता है, वहाँ के जो एयर है वो लाइट होके ऊपर की तरफ जाते हैं और फिर वहाँ ठंडी हवा आ जाती है उसका, उसकी प्लेस को कंपनसेट करने के लिए, लेने के लिए। तो ये जो साइकिल चलती है वो सी के बात करें, सी की बात करें या लैंड की बात करें, वो हेल्प करते हैं किसमें, टेम्परेचर को मेंटेन करने में, एयर के टेम्परेचर को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। Next question is transfer of heat from the sun to the earth takes place mainly through the process of dash. कौन से प्रोसेस को यूज किया जाता है यहाँ पर? यहाँ पर यूज किया जाता है रेडिएशन को। क्यों? क्योंकि सन से जब अर्थ पे आती है हीट, सन बना दे हम, सन से जब अर्थ पे हीट आ रही है, ठीक है, अर्थ के एटमॉस्फेयर में तो मीडियम प्रेजेंट है, अर्थ के एटमॉस्फेयर में मीडियम प्रेजेंट है, एयर प्रेजेंट है, बट बहुत स्पेस ऐसा होता है जहाँ पर कोई मीडियम प्रेजेंट नहीं होता, नो मीडियम। तो ऐसे मीडियम में जहाँ, मतलब ऐसे मीडियम में एज इन जहाँ मीडियम प्रेजेंट ही नहीं है, वहाँ पर कौन सा mode of transfer, transfer use किया जाता है? तो it is radiation. Conduction, convection और रेडिएशन हमने पढ़ा था। कंडक्शन सॉलिड मीडियम में होता है, कन्वेक्शन हमने लिक्विड और गैसियस स्टेट में पढ़ा था। तो जहाँ पर मीडियम ही नहीं है वहाँ पर आता है रोल इस बहुत ही अच्छे मोड का, हीट ट्रांसफर के मोड का, which is radiation. So now moving back to question, transfer of heat from the sun to earth take place mainly through radiation, बिल्कुल आपको याद होना चाहिए। Now moving to next section, which is right, true or false for the following statements. First question is, heat cannot be produced by doing work.
तो यहाँ पर आपको कुछ जो वर्ड्स होते हैं जो परेशान करते हैं उन पे ध्यान देना। जैसे यहाँ पर can not, normal से सेंटेंस में can not word added है। तो अगर हम, हम वर्क करते हैं, आप सिंपल सी एग्जाम्पल है, सिंपल आप एग्जाम्पल, आप दोनों हाथ को रब करो तो आपको फील होगा कि हाथ आपका गर्म हो गया। आप ठंडे में करते हो ये काम, ठंडी बहुत ज़्यादा होती है, आप रब करते हो दोनों हाथ को, क्यों? क्योंकि आपको उससे थोड़ी वार्मथ फील होती है। इसका मतलब कि अगर हम वर्क करेंगे तो हीट जनरेट होगा, हीट प्रोड्यूस होगा। तो यहाँ पर लिखा है नहीं होगा, तो ऑब्वियसली हमारा सेंटेंस फॉल्स हो जाएगा कि हीट नहीं प्रोड्यूस होगा काम करने से। नहीं नहीं, बिल्कुल गलत। तो ये सेंटेंस हमारा हो गया गलत, false. Second question, no gaps are left between the rails of railway tracks. Now अब यहाँ पर है नो वर्ड, तो अगर सिंपली क्वेश्चन होता है gaps are left between the rails of railway track, तो पहले तो समझे कि केस क्या है ये। तो केस ऐसा है कि जो रेलवे ट्रैक्स होते हैं उनमें गैप प्रोवाइड किया जाता है, गैप प्रोवाइड किया जाता है। क्यों किया जाता है? Because of the property of thermal expansion, जो मैं आपको बता चुकी हूँ, पढ़ा चुकी हूँ चैप्टर में। चीजें एक्सपैंड करती हैं जब टेम्परेचर राइज करता है। टेम्परेचर कब राइज करेगा? इन द समर सीजन. जब समर सीजन राइज सॉरी आएगा, जो रेल्स है, जो ट्रैक्स है वो एक्सपैंड करेंगे, ठीक है। तो वो एक्सपेंशन प्रोसेस को देखते हुए थोड़ा गैप जो है वो छोड़ा जाता है between the rails of railway track, so that thermal expansion हो तो ट्रैक्स डिस्टर्ब ना हो, कोई प्रॉब्लम ना आए, ट्रेन्स जो है वो स्मूथली रन कर पाए। Because अगर हम गैप नहीं छोड़ेंगे, थर्मल एक्सपेंशन होगा तो चीजें प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी, ठीक है, एक्सीडेंट हो सकता है ट्रेन का। तो यहाँ पर लिखा है नो गैप्स आर लेफ्ट, नहीं बिल्कुल नहीं, गैप्स छोड़े जाते हैं। तो यहाँ पर नो वर्ड के कारण ये स्टेटमेंट हो गया फॉल्स। समझ में आई बात? Okay, next question is poor conductor of heat are also insulators of heat. Yes yes, good insulator of heat. अगर पुअर कंडक्टर है तो जस्ट ऑपोजिट कर दो इंसुलेटर के केस में, गुड इंसुलेटर हो जाएगा। कंडक्टर को ऑपोजिट इंसुलेटर, तो पुअर कंडक्टर क्या हो जाएंगे? गुड इंसुलेटर हो जाएंगे। और गुड कंडक्टर क्या हो जाएंगे? पुअर इंसुलेटर हो जाएंगे। तो ये हमारा सेंटेंस हो गया true. Fine, moving to next question. Ventilators when provided in rooms are located near the roof. अगर वेंटिलेटर रूम में प्रोवाइड किए जाते हैं तो वो छत की तरफ होते हैं, जो घर का जो ऊपर जो छत होता है उसकी तरफ होते हैं। नॉर्मल है, आप देखे भी होंगे, नॉर्मल रूम है, मान लो आप यहाँ पर मस्त बैठ के टीवी देख रहे हो, पढ़ रहे हो, घर में बाकी लोग भी हैं, तो यह वेंटिलेटर ऊपर होता है, ठीक है, जो भी हो एरिया वहां पर। क्यों? क्योंकि आपने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस पढ़ा है, कॉन्वेक्शन करंट।
जब यहाँ पर हीट, एयर जो है वो हीट होगा, गर्म होगा, इट विल मूव अपवर्ड, ऊपर की तरफ जाएगा। एयर किधर जाएगा? ऊपर की तरफ जाएगा। अब ऊपर की तरफ जाएगा तो इसको पैसेज मिलना चाहिए ना कि ये बाहर निकल जाए, समझ रहे हो बात को? अगर इसे पैसेज ही नहीं मिलेगा तो ये रूम में ही सर्कुलेट करता रह जाएगा। अब रूम में सर्कुलेट करता रह जाएगा तो गर्मी बढ़ जाएगी बहुत रूम के अंदर। Getting my point? तो इस रीजन से, क्योंकि जो एयर है वो गर्म होके ऊपर की तरफ जाता है, तो ऊपर की तरफ हमें पैसेज प्रोवाइड करना है वेंटिलेटर्स के फॉर्म में, जो क्या करे, गर्म हवा को रूम से बाहर निकल, निकाल पाए, सो that ठंडी हवा रूम के अंदर आ पाए। तो this statement is totally true. Fine. Next question, a material medium is required for transfer of heat by the process of radiation. मैंने आपको ये चैप्टर में बहुत अच्छे से बताया, इसीलिए कुछ बोले बिना मैंने क्रॉस किया। क्रॉस किया एज इन नहीं, रेडिएशन को किसी मटेरियल मीडियम की जरूरत नहीं पड़ती है। ये बहुत ही अच्छा मोड है ट्रांसफर का, क्योंकि इसकी कोई चिक चिक नहीं है। नो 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 नो, मुझे नहीं जरूरत है, तुम लोग को जरूरत है कॉन्वेक्शन का, कंडक्शन तुम लोग यूज करो, मैं रेडिएशन हूं, मुझे किसी मटेरियल मीडियम की जरूरत नहीं है। तो यहां लिखा है कि जरूरत है, तो बिल्कुल नहीं, गलत। ठीक, okay, moving to next section C, tick the correct option. A copper ball at 30 degree Celsius is put in a container containing water at 30 degree Celsius. सबसे पहली बात तो नोट करी जाए यहाँ पर, ये भी 30, ये भी 30, मतलब टेम्परेचर सेम है। तो अगर हम कॉपर बॉल को किसी ऐसे कंटेनर में रखते हैं जिसमें वाटर है, और वाटर और कॉपर बॉल दोनों का टेम्परेचर सिमिलर है विच इज 30 डिग्री सेल्सियस, तो क्या होगा इस केस में? First option, heat will get transferred from water to the copper ball. क्यों भाई, जब हीट का भी 30 है, सॉरी सॉरी, जब वाटर का भी 30 है और बॉल का भी 30 है, तो क्यों हीट जो है वो वाटर से बॉल की तरफ जाएगा? पॉसिबल ही नहीं, wrong. Heat will be transferred from the copper ball to water. Again copper भी 30, हीट भी 30, तो क्यों कॉपर बॉल से वाटर की तरफ जाएगा? Wrong. Next, heat would first flow from copper ball to water and then from water to copper ball. Heat को कबड्डी खेलने का मन कर रहा है, नहीं एक बार कॉपर बॉल से वाटर, फिर वाटर से कॉपर बॉल, नहीं, बिल्कुल नहीं, हीट ये भी नहीं होगा। तो answer will be there would be no transfer of heat between the copper ball and water because, because temperature of both are same. Higher to lower temperature जाता है ना, temperature as in higher to lower heat transfer होता है। तो यहाँ पर जब दोनों तरफ टेम्परेचर सेम है तो क्या डिफरेंस है, कोई ट्रांसफर नहीं होगा। ठीक, समझ में आ गई बात। Next question, the reading of the laboratory thermometer In the figure shown here is, अब इस फिगर में हमें रीडिंग बतानी है, तो फिगर देखो थोड़ा मैं बड़ा बना देती हूँ, ये लो मैंने फिगर बना दिया। यहाँ पर सबसे पहले दिया हुआ है इस तरह से माइनस टेन, तो minus ten degree Celsius, one two three four and five, one two three four and five again, one two three four five again. तो यहाँ पर टेन ज़ीरो डिग्री, ये टेन हो गया, ये हो गया ट्वेंटी। अब यहाँ पर मैं थोड़ा इलाबोरेट कर रही हूँ एक रीडिंग, एक पार्ट को। जैसे मैं क्या करूँगी, ये मैंने ज़ीरो से टेन वाले को थोड़ा बड़ा कर दिया, this part, ठीक। तो ये क्या हो गया, ये डिवाइड कर दिया हमने, ये हो जाएगा टू फोर सिक्स एट हो जाएगा ना। अगेन यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, टेन टू ट्वेंटी को डिवाइड कर दे रही हूँ, तो this will be twelve fourteen sixteen eighteen and finally twenty. Reading पूछ रहा है, अब यहाँ पर मैं आपसे आपसे पूछती हूँ कि आप रीडिंग बताओ। इस पॉइंट पे यहाँ पर टेन तक तो पहुँच गए, अब टेन के बाद यहाँ पर रीडिंग रुक जा रही है, तो ये जो रीडिंग रुकी है ये रुकी है at this point, this one, clear. अब आप काउंट करो ट्वेल्व फोर्टीन सिक्सटीन और ये क्या हो गया, ये हो गया एटीन डिग्री सेल्सियस। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पर एटीन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब समझ में आया मैंने क्यों हटाया था, वो गलत गलती से वहां पर हो गया था, तो it is eighteen degree Celsius. Clear है, आप रीडिंग लेना सीख जाओ ऐसे ही। Next, it is not convenient to use the laboratory thermometer to measure our body temperature, this is so because. तो यहाँ पर अगेन लिखने में मेहनत भी लगती है, थोड़ी थोड़ी गलती भी हो जाती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि लेबोरेटरी थर्मामीटर कन्वीनियंट नहीं होता, अच्छा नहीं होता बहुत ज़्यादा बॉडी को बॉडी के टेम्परेचर को मेजर करने के लिए। क्यों? सबसे पहले इट्स रेंज is small, नहीं, इसका रेंज तो बहुत ज़्यादा होता है मर्क्यूरी थर्मामीटर का, है ना, minus ten to one ten degree Celsius, तो बहुत ज़्यादा रेंज है, कैसे बोलेंगे स्मॉल है, बिल्कुल गलत। यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन देखें तो as the thermometer is taken out from the mouth, मान लो किसी पर्सन की तबीयत खराब है, उसके माउथ में थर्मामीटर डाला और उसको निकाल के हम चेक करना चाहते हैं कि मर्क्यूरी का लेवल कितना गया, तभी तो हम समझ पाएंगे ना कि उस पर्सन का टेम्परेचर कितना है एट the moment. तो जैसे ही हम लेबोरेटरी थर्मामीटर को बाहर निकालेंगे उसके मुंह से, तुरंत से लेवल फॉल कर जाएगा। क्यों कर जाएगा लेवल फॉल? क्योंकि वहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज नहीं प्रेजेंट है जिसको हम कहते हैं किंक। किंक रोकता है फॉल करने से, लेबोरेटरी थर्मामीटर में किंक नहीं होता है, तो लेबोरेटरी थर्मामीटर में चीजें तुरंत फॉल कर जाती हैं। फॉल कर जाती हैं तो हम कैसे स्टडी कर पाएंगे क्या टेम्परेचर है, है ना।
तो इसीलिए हम क्लिनिकल थर्मामीटर यूज करते हैं, क्योंकि क्लिनिकल थर्मामीटर में किंक प्रेजेंट होता है, वो मर्क्यूरी के लेवल को फॉल होने नहीं देता। फॉल कैसे करते हैं हम? जर्क देके, हम उसको झाड़ते हैं, जर्क देते हैं, तो वो जो है लेवल वापस से अपनी पोजीशन पे आता है। नेक्स्ट ऑप्शन हम देख लें तो our body does not transfer heat to its bulb, गलत। It takes a very long time to acquire the temperature of the body, गलत। तो अपना आंसर हो जाएगा second. Fine, moving to next question. When we hold our hands close to the side of the flame, the, uh, hands the, the अच्छा होगा, they get warmed up mainly due to. तो यहाँ पर देखो एक छोटी सी चीज़ है, इंपॉर्टेंट भी है। ये कैंडल है, मान लो ये कैंडल ही रखा हमने, कोई फ्लेम है, ये कैंडल का फ्लेम। बोला गया है हैंड को हम साइड में रख रहे हैं इस तरफ। अब यहाँ पर आपने कंडक्शन पढ़ा हुआ है, कन्वेक्शन पढ़ा हुआ है। कन्वेक्शन आपने पढ़ा है कि, अ, गैसियस स्टेट में हो रहा है, एयर प्रेजेंट है। तो यहाँ पर ना जब भी कन्वेक्शन की बात करते हैं तो जो हीट है वो ऊपर की तरफ जाती है। हमने कन्वेक्शन करंट पढ़ा ना लैंड और सी ब्रिज में, ऊपर की तरफ जाती है। यहाँ पर हैंड को हमने रखा हुआ है साइड ऑफ द फ्लेम में, और hands close to the side of a flame. तो जब साइड की हम बात करते हैं तो यहाँ पर कन्वेक्शन करंट नहीं क्रिएट हो रहा है, ऊपर चली जा रही है सारी गर्म हवा। तो इस जगह पे रोल होता है रेडिएशन का। रेडिएशन के कारण वी फील वार्म। फाइन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम। The freezer compartment in a refrigerator is usually put near its top. जो फ्रीजर कंपार्टमेंट होता है जिसमें आप आइस बॉक्स रखते हो, आइसक्रीम रखते हो, अपने चॉकलेट्स रखते हो, वो जनरली रेफ्रिजरेटर में ऊपर की तरफ होता है। This provide good cooling throughout the refrigerator through. कैसे प्रोवाइड करता है देख लेते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। यहाँ पर मान लो कि ये फ्रीजर एरिया है, ये पूरा रेफ्रिजरेटर है। तो क्या होता है, यहाँ पर चीज़ें ज़्यादा ठंडी हो रही हैं इस जगह पे, भाई यहाँ पर आइसक्रीम जमा रहे हैं ना, आइसक्रीम बना रहे हैं, तो यहाँ पर जो एयर होगा वो ठंडा होगा, तो भारी होगा कि हल्का? गर्म होती है हवा तो वो हल्की होके ऊपर जाती है, पर यहाँ पर हवा ठंडी है, वो नीचे आएगी। तो यहाँ पर जो एयर होंगे वो कंपैरेटिवली क्या होंगे, गर्म होंगे। कंपैरेटिवली गर्म नहीं होंगे, ये फ्रिज की बात है, लेकिन इसके मुकाबले जो यहाँ पर जो एयर होगा उसके मुकाबले तो ये जाएँगे ऊपर और ये आएगा नीचे। तो एक कन्वेक्शन करंट क्रिएट हो रहा है, है कि नहीं, जो हमने लैंड और सी ब्रिज में पढ़ा था। तो ये देखो ऑप्शन अपने, तो इसमें the setting up of convection currents in the air inside the refrigerator, ये बहुत अच्छी कूलिंग प्रोवाइड करता है। बाकी हम ऑप्शंस देख लेते हैं। तो ऑप्शन सबसे पहला गुड कंडक्टिविटी ऑफ एयर, किस फॉर्म में गुड कंडक्टिविटी ऑफ एयर कैसे करेंगे हम, उसको कैसे शो करेंगे, आंसर अप्रोप्रिएट है।
अनअप्रोप्रिएट, अप्रोप्रिएट क्या, ठीक है। The radiation of heat by the food items kept inside the refrigerator, no, यहाँ पर रेडिएशन की बात भी हम नहीं कर रहे हैं, ठीक, कूलिंग की बात कर रहे हैं। Transfer of heat by conduction and radiation, नहीं, कंडक्शन और रेडिएशन की बात अगेन नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट जो हमारा पॉइंट है वो है कॉन्वेक्शन करंट। क्लियर? तो यहाँ पर अब हम इस सेशन को एंड करते हैं। नेक्स्ट सेशन में we will go for discussing our next section जो है D and D. Till then आप चीज़ों को पढ़ो, रिवाइज करो, कॉन्वेक्शन, कंडक्शन एंड रेडिएशन पे अपना जो नॉलेज है उसको स्ट्रॉन्ग कर लो। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, जनरल अवेयरनेस के लिए भी आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। Till then just stay safe, take care and bye bye everyone.